नमस्कार दोस्तों मैं अमिर आपका स्वादत करता हूँ आपके अपने इचरह एमी बेबल में इस वीडियो में लेके आया हमें बहुत ही कमाल की टेक नियूज दोस्तों आज की प्रेंडिंग टेक नियूज है आज का पहला अपडेट है फिंगरपिंट स्केरर कार्स को लेके बहुत जड़ल आप ऐसी कार खरीद पाएंगे जिसे स्टार्ट करने के लिए और जिसका दरवाया खुलने के लिए आपको फिंगरपिंट की जरूरत होगी और यह कार आपका फिंगरपिंट पहचामने के बाद आटोमेटिकली कार के मिरर्स, एसी, सीट और भी बहुत कुछ आपके हिसाब से एडजेस्ट कर देगी हुंड़ाई ने अनौंस कर दिया है कि यह टेक्निवारी उसकी सेंटा एफी एसीउ में सबसे पहले मिलेगी हुंड़ाई का कहरा है कि यह फाइल टाइम मोर एफेक्टिव है स्मार्ट कीस से तो दोस्तों आप ऐसी अपने काम की टेक्निव सबसे पहले देखने के लिए हमें सबस्क्राइब या फॉलो करना मत भूलिएगा अगला अपडेट है रेडमी को लेके 10th Gen को Xiaomi Redmi को officially separate brand declare कर सकता है और उस दिन Redmi का पहला phone भी launch होगा जिसमें 48MP का camera होगा अगर leaks की मान है तो यह mobile Redmi Pro 2 हो सकता है और इसमें आपको मिल सकता है punch hold display और Qualcomm Snapdragon 675 processor तो दोस्तों आप Redmi के बारे में क्या सोचते हैं? नीचे comment में बताइएगा जरूर अगला update है smart watch with camera को लेके वैसे तो smart watch में camera होना कोई नई बात नहीं है पर LZ ने एक patent file किया है और उस जैसे camera use करने वाला है वो नई बात जरूर है इस patent के बारे में हम कह सकते हैं कि इसमें होगा एक modular camera जिसे आप attach कर पाएंगे band पर और ये camera आपके mobile से भी attach होगा जिसका मतलब आप आसानी से बिना किसी के notice में आएगे जितना भी चाहें ले पाएंगे pics दोस्तो इस technology के लिए एक like तो बनता है अगला update है moto jet for play को लेके moto jet for play के 360 degree video leak हुआ है और उसके base पर हुआ कह सकता है कि इसमें आपको मिल सकता है 6.2 inch water drop knob display single back camera, 3.5 mm audio jet USB C port और in display fingerprint sensor आज का आखरी update है Nokia 106 2018 को लेके Nokia ना इंडिया में launch कर दिया है Nokia 106 शिस 1299 रुपीज में और इसमें आपको मिलता है 1.8 inch की display MediaTek 6267 D processor, 4 MB RAM, FM radio, flashlight और 800 ms बैटरी जो की up to 21 days चलेगी stand-by mode में इस वीडियो में बस इतना है यहां तक देखें के लिए आपका धन्यवाद उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद रहा होगा ऐसे वीडियो देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देख बाबाई टेक क्यार